एक चुनौती हमारे सामने थी कि हमारे शिक्षक भी अ, मोबाइल का अ, उपयोग करना इस तरह से नहीं जानते थे, क्योंकि ग्रामीण क्षेत्र के शिक्षक हैं, तो उनको जो है मोबाइल से अ, कनेक्टिविटी होना, लाइव होना, टीचिंग अ, लर्निंग प्रोसेस को अ, समझना, फिर उसको समझाना, इसमें थोड़ी दिक्कत आई, परंतु हम लोगों ने उन्हें ट्रेन किया और हमारे ज़िले में हमने जो है व्हाट्सएप के माध्यम से, ऑनलाइन मोड में अ, रेडियो प्रसारण के द्वारा, टीवी प्रसारण के द्वारा मतलब ल- इस शिक्षा की जो ह्रास हो रहा था, उसको बनाए रखने में हम बहुत कुछ कामयाब रहे। इसमें हमने हमारे शिक्षकों ने बढ़-चढ़ कर भाग लिया। कुछ शिक्षकों ने तो बहुत अच्छे अच्छे ल- जो है उम, अ, वीडियो वो अपलोड किए हैं, जो हमारे अ, जो नई-नई मेथोडोलॉजी आती है, उसमें शिक्षकों के लिए जो है अ, भी उपयोगी रहा और छात्रों को भी जो है अ, ये एक नया ही अनुभव रहा। जो आपने अभी बताया कि झील अ, और के माध्यम से हम अरबिंदो सोसाइटी के माध्यम से अ, म- ये जो है बच्चों में शून्य नवाचार अ, का प्रयोग हमारे ज़िले में करीब 3 वर्ष पहले आपके संस्था के साथ कर रहे हैं। और इस शून्य नवाचार में हमारे ज़िले में अ, विकासखंड स्तर पर भी अ, और ज़िले स्तर पर भी एक बहुत बड़ी कार्यशाला का आयोजन हमने किया था, जिसमें शिक्षकों के द्वारा अ, शून्य अ अ, निवेश के आधार पर टीएलएम का निर्माण किया गया और बहुत ही अच्छा कार्य यहाँ पर हुआ। और उसके बाद में यहाँ से जो अ, करीब 15 शिक्षकों की का चयन हुआ था हमारे ज़िले से और दिल्ली में जो आपके अरबिंदो सोसाइटी और झील शून्य नवाचार का वर्कशॉप हुआ था, उसमें हम लोगों ने पार्टिसिपेट किया। वहाँ पर हमारे शिक्षकों को पुरस्कार भी मिला और उसका इतना अच्छा इनिशिएटिव हुआ कि हमारे ज़िले में आप शून्य नवाचार और अरबिंदो सोसाइटी का प्रत्येक शिक्षक जान- जानता है कि ये अरबिंदो सोसाइटी अ, जो है शिक्षकों के अ, प्रशिक्षण के लिए और बच्चों के अ अ, अधिक से अधिक रुचिकर शिक्षण बनाने के लिए बहुत अच्छा काम कर रही है। यदि ये कोविड काल नहीं होता तो इन 3 साल में हम आपके अ, स- साथ मिलकर बहुत अच्छा कार्य करते हैं। तो एक तो ये हमारे यहाँ काम हुआ है, तो हमारे लिए आपका अ, जो है अरबिंदो सोसाइटी कोई नया नहीं है और दूसरा ये है कि जो आपने इनोवेटिव पाठशाला के माध्यम से अभी हम शिक्षकों का प्रशिक्षण कर रहे हैं, तो उन प्र- शिक्षकों के प्रशिक्षण में जो है अ अ, ब- जो है शिक्षक अधिक से अधिक जो है अम, जो कंटेंट है, उसको 4-4 5-5 7-7 8-8 तरीके से समझाते हैं। अ, नए-नए प्रयोग के द्वारा, नए-नए टीएलएम के द्वारा, नई-नई गतिविधियों के द्वारा उनको बच्चों को समझाते हैं। तो जिससे क्या होता है कि शिक्षक जो सक्रिय होकर काम करता है, रुचि लेकर काम करता है, तो बच्चे को जो है एक आनंददायी वातावरण में सीखने का अवसर मिलता है, जिससे अ, उम, बच्चा जो है उम अ, जो स- चीज़ जो उम, कठिन अवधारणा को सीखता है, वो उसके लिए कठिन अवधारणा भी सरल बन जाती है और उसके मस्तिष्क के पटल पर हमेशा के लिए अ, चिरस्थायी हो जाती है। मतलब कहने का मतलब है कि एक रटी हुई चीज़ को भूल जाता है, पर इस तरह से जो नए-नए नवाचार के माध्यम से गई गतिविधियों के माध्यम से जो सीखता है, तो वो जो है उसके मस्तिष्क पटल पर हमेशा के लिए स्थायी हो जाता है। तो बहुत अच्छा अ, कार्यक्रम ये हमारा इनोवेटिव पाठशाला का चल रहा है। शिक्षक जो हमारे करीब 100 शिक्षक इस बार इस अभी प्रशिक्षण से जुड़े हुए हैं और आगे भी लगातार अच्छा प्रयास करेंगे।